हैशटैग मी टू रेसलर्स का हैशटैग मी टू मूवमेंट दोस्तों शुरू हो गया है। यहां पे स्पोर्ट्स मिनिस्टर अनुराग ठाकुर, खेल मंत्री अनुराग ठाकुर मिले। आपको बता दूं कि 200 से ज्यादा रेसलर्स जो है वो जंतर मंतर पे लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आ, कल स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने बहत्तर घंटे दिए थे। देखिए कुछ तो बहुत बड़ी गड़बड़ है, क्योंकि इतने सारे, इतने एक साथ इतने सारे रेसलर्स का आना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। मतलब एक से एक, इसमें बजरंग पुनिया, भाई बजरंग पुनिया हो गया, विनेश फोगाट हो गया, साक्षी मलिक हो गया, ये सब आप समझ सकते हो, ये सब वो रेसलर्स हैं जिन्होंने भारत का नाम रोशन किया है, ये गोल्ड मेडलिस्ट हैं। साथ ही साथ बहुत सारे कॉमन रेसलर्स, यानी कि कुछ रेसलर्स तो ये तक कह रहे हैं कि हमारे साथ बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन हुआ है। अब हम आवाज़ उठाते भी तो उठाते कैसे, ये होता है। देखिए क्या होता है ना कि आपको डर रहता है भाई, देखो कैसे, मान लीजिए आप किसी प्रोफेशन में हो, है ना, अब आपको पता है कि आप इतने पावरफुल तो हो नहीं, आप एक ऐसी जगह से आ रहे हो जहां पे ना ही बहुत ज्यादा संसाधन थे, तो ये हिसाब किताब। अब आपको डर लगता है, अगर आपके पास गलत भी होगा ना तो आपको पता है कि आवाज उठाएंगे तो सुनेगा कौन, कोई सुनने वाला नहीं होता है। तो आप क्या करोगे, शांत जाने दो। और ये हर जगह चलता है, ये हमारे घर से लेकर ये हर जगह चल रहा है। अब अगर इतने सारे रेसलर्स साथ में आए हैं, इतने सारे, तो कुछ तो गड़बड़ है भाई। बृज शरण सिंह जो हैं उनके ऊपर बोला है कि एफआईआर हम प्रोटेस्ट करेंगे और यहां पे एफआईआर के हम नहीं मानेंगे, एफआईआर तो होनी ही चाहिए। अनुराग ठाकुर से चार घंटे तक बातचीत हुई है, चार घंटे तक अनुराग ठाकुर ने दिलासा दिया है और यहां तक 24 घंटे दिए हैं बृज शरण सिंह को कि या तो इस्तीफा दो या तो रिजाइन करो, नहीं तो हम तुमको हटा देंगे, सैक कर देंगे। ये मिनिस्ट्री ने बोला है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ज्यादा बवाल हो गया है। आप देख सकते हो ना, एक इंसान झूठ बोलेगा, हालांकि अभी देखिए जांच होनी है, बट फिर भी इतने यहां पे यही बोल रहे कि इतने सारे लोग शायद झूठ नहीं बोलेंगे। अब देखेंगे आगे जो भी जांच में आएगा, बट देखिए यहां पे पक्ष अगर हम बृज शरण सिंह का बोले जाने तो बोल रहे कि देखिए भैया मैं एकदम फांसी पे लटक जाऊंगा अगर एक भी आरोप आरोप जो है वो मेरे ऊपर सिद्ध हो जाता है, क्योंकि आरोप बड़े गंभीर है। यहां पे सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन का आरोप लगाया हुआ है कि कुछ सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन तक करते हैं। एक रेसलर ने रेसलर ने यह बोला कि हम हम गरीब, मतलब हम इतने, हमारे पास इतना पैसा नहीं है, हम कुश्ती जानते हैं, हम कुश्ती करने आते हैं, लेकिन यहां पे जब इस तरीके की हरकतें होती हैं तो फिर प्रॉब्लम है। और आपको बता दूं कि यहां पे प्रूफ्स दिखाए गए हैं, बजरंग पुनिया ने प्रूफ दिखाए, मतलब सब कुछ, सब सब कुछ कैमरे के सामने कि हमारे पास एक एक प्रूफ है, जो भी जो मांगेगा हम वो आपको दे देंगे, ठीक है। तो ये 2011 से बृज शरण सिंह जो है वो रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष हैं और ये तीसरा टर्म है, 2019 में, 2019 में इनका तीसरा टर्म था। तो अभी बवाल बहुत ज्यादा हुआ है और फिलहाल अनुराग ठाकुर जो खेल मंत्री हैं वो इनसे मिले हैं। इसका सोल्यूशन अभी तक हमको नहीं मिल रहा है। और यहां पे यही है कि जो इनकी मांग है कि सबसे पहले तो जो ट्रेनिंग सेंटर है लखनऊ से दिल्ली शिफ्ट हो, है ना, लखनऊ से दिल्ली शिफ्ट हो जाए। अब लखनऊ से दिल्ली शिफ्ट, यहां पे एक और प्रॉब्लम, लखनऊ से दिल्ली शिफ्ट अगर हम बात करते हैं तो यही बृजशरण सिंह कह रहे हैं कि भाई वहां पे हरियाणा का ज्यादा टच है, ठीक है, हरियाणा का ज्यादा टच है, और जिस तरीके से अभी इलेक्शन वहां पे हुए हरियाणा रेसलिंग में और वहां पे जो फोगाट सिस्टर्स आई हैं, तो एक तरीके से उनका दबदबा है, तो वहां यहां पे भी कहीं ऐसा ना हो कि उनका हस्तक्षेप हो, ये उनका आरोप है, है ना। फिर यहां पे जो रेसलर्स हैं उनका ये कहना है कि जो फॉरेन कोचेज हैं, ठीक है, उनको जो है वो लाया जाए। अब जांच में कुछ रिपोर्ट्स में यह भी पाया गया है भाई कि सिंपल सी बात है कि आ, ये बृज शरण सिंह की जो एकेडमी गोंडा में है वहां के लिए तो ये फॉरेन कोच देते हैं, लेकिन रेसलर्स को फॉरेन कोच नहीं दिए जाते। खैर ये सब जांच का मामला है, ठीक है, ये जब जांच होगी तभी हम अच्छे से बता पाएंगे क्या है क्या नहीं। और प्रॉपर ट्रेनिंग सेशन, प्रॉपर बढ़िया तरीके से हमारी ट्रेनिंग हो, फिजियोज हो, ताकि हम अच्छे से लड़ पाए। साथ ही साथ जो ये मिसकंडक्ट हो रहा है, जो अब्यूज हो रहा है, उसको बंद किया जाए। और सबसे पहली जो सबसे बड़ी डिमांड है, तत्कालीन बृजभूषण को हटाया जाए, तुरंत इनको हटाए, है ना, इनको तो बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, ये हिसाब किताब है। तो अभी दोस्तों जो भी होगा हम देखेंगे, हम बात करेंगे इन सारी चीजों की। अब यहां पे आरोप प्रत्यारोप तो चल ही रहे हैं जबरदस्त तरीके से, और इस समय बृजभूषण सिंह की कुर्सी जो है वो खतरे में दिखाई दे रही है। बाकी आपको पता ही कल जब विनेश फोगाट बोल रही थी तो बोलते बोलते रोने भी लगी, ठीक है, किस तरीके का मिसकंडक्ट हुआ है, और बड़े बड़े रेसलर्स जो है वो इस समय सामने आए हैं। अभी बबीता फोगाट ने भी यही डाला है कि आ, मैं बीजेपी की नेता से पहले मैं एक एमपी हूं, और मैं नहीं सॉरी बीजेपी नेता से पहले, एमपी से पहले मैं एक रेसलर हूं, ठीक है, तो मैं हर उस रेसलर के साथ हूं जिसने ये पेन झेला है। स्वाति मालीवाल जो दिल्ली वुमेन कमीशन के अध्यक्ष हैं वो भी मिली रेसलर्स से। तो देखेंगे दोस्तों, फिलहाल प्रोटेस्ट जारी है और इसका सोल्यूशन मिल नहीं रहा है, और यही बोला है कि हटाओ और साथ ही साथ एफआईआर से नीचे तो मानेंगे ही नहीं, एफआईआर आप दर्ज कराइए और उसके बाद फिर इन्वेस्टिगेशन होगी। बाकी देखते हैं दोस्तों क्या होता है, जो भी सरकार का डिसीजन होगा और जो भी इसमें आगे होगा वो हम आपको बताएंगे। This is Siddhant Agnihotri signing off.